19 फरवरी को वकील ने असद को भेजी थी उमेश पाल की तस्वीर, 24 को हुई हत्या, सामने आया चैट। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। उमेश पाल हत्याकांड में वकील खान सौलत हनीफ की भी भूमिका सामने आई है। एनकाउंटर में मारे गए atiq ahmed के बेटे असद और atiq ahmed के वकील खान सौलत हनीफ का मोबाइल चैट सामने आया है। अतीक के वकील खान सौलत हनीफ ने अतीक के बेटे असद को उमेश पाल की तस्वीर भेजी थी। कई तस्वीरें उन्नीस फरवरी को भेजी गई थी। atiq ahmed के बेटे असद ने उमेश पाल की उन्हीं तस्वीरों को दूसरे शूटरों को बढ़ा दिया था। इसके बाद 24 फरवरी को उमेश पाल की हत्या कर दी गई थी। umesh pal murder case में अब अतीक के वकील हनीफ को भी पुलिस ने आरोपी बनाया है। उमेश पाल के किडनैपिंग केस में सौलत हनीफ को पहले ही उम्र कैद की सजा हो चुकी है और वह नैनी जेल में बंद है। शनिवार को अतीक और अशरफ की जिस तरह से हत्या हुई और जिस तरह से उत्तर प्रदेश पुलिस हाथ धोकर अतीक के गैंग के पीछे पड़ी और अतीक के बेटे असद का एनकाउंटर हुआ, उससे अतीक के गैंग में डर की एक लहर सी दौड़ गई। यहाँ तक कि जेल में बंद अतीक के दोनों बेटों के बर्ताव में बदलाव आया है और अतीक के तमाम गुर्गों ने पुलिस से बचने के लिए अब अपने अपने मोबाइल ही बंद कर दिए हैं। अतीक और अशरफ की हत्या के बाद लखनऊ जेल में बंद उमर का हाव भाव बदल गया है। असद के एनकाउंटर की खबर जैसे ही उमर अहमद को मिली थी तो वो बैरक में ही अचानक घुटनों पर ही बैठ गया था और ऊपर देखकर दुआ मांगने लगा था। वहीं अतीक और अशरफ की हत्या की खबर उसे रविवार को मिली थी। उसने तुरंत पूछा था कि किसने हत्या की, क्या वो पकड़े गए, क्या उनका भी एनकाउंटर हुआ है। अतीक और अशरफ की हत्या के बाद बेटा उमर एक ही झटके में बदल गया, लेकिन उसका दूसरा बेटा अली का नजरिया अपने बड़े भाई के मुकाबले एकदम बदला हुआ था। नैनी जेल में अली पिता atiq ahmed और चाचा अशरफ की हत्या के बाद हिल गया। पिता के मारे जाने के गम में अली ने जेल में खाना पीना छोड़ दिया। अली को बैरक से निकालकर रात में ही अस्पताल में भर्ती किया गया। इसी बीच atiq ahmed और अशरफ की हत्या के बाद जांच में जुटी पुलिस टीमों के लिए एक और मुश्किल सामने आई है। शनिवार को अतीक और अशरफ की हत्या के बाद अतीक के गुर्गों के लगभग 800 नंबर अचानक बंद हो गए हैं। सभी 800 नंबर सर्विस लांच पर लगे हुए थे। बंद हुए नंबर का डिटेल खंगाला जा रहा और उनकी कॉल डिटेल ली जा रही है। प्रयागराज में उमेश पाल हत्याकांड के बाद से ही उत्तर प्रदेश पुलिस शूटरों की तलाश में लगी हुई थी और पुलिस टीमों ने atiq ahmed और उससे जुड़े लोगों के नंबर को सर्विस लांच पर लिया था, लेकिन अचानक शनिवार को atiq ahmed और अशरफ की हत्या के फौरन बाद से ही सर्विस लांच पर लिए गए नंबरों के बंद होने का सिलसिला शुरू हो गया। वहीं उमेश पाल हत्याकांड में आरोपी शाइस्ता परवीन को उत्तर प्रदेश पुलिस शिद्दत से ढूंढ रही है। पुलिस प्रयागराज से लेकर कौशाम्बी तक शाइस्ता को खोज रही है। दो सौ से ज्यादा घरों की तलाश ली जा चुकी है। शक के आधार पर दो दर्जन से अधिक महिलाओं से पूछताछ की गई, लेकिन शाइस्ता नहीं मिली। अतीक के कुछ रिश्तेदारों को भी पुलिस ने उठाया है। शाइस्ता परवीन उमेश पाल हत्याकांड से पहले 19 फरवरी को सीसीटीवी फुटेज में नजर आई थी। उसके साथ उमेश पाल हत्याकांड में शामिल शूटर साबिर भी नजर आया था। साबिर पर पांच लाख का इनाम है और शाइस्ता पर पचास हजार का इनाम है। atiq ahmed का दाहिना हाथ माने जाने वाला उसका गुर्गा असाद कालिया भी गिरफ्तार कर लिया गया है।
पांच मुकदमों में वांटेड असद पर पचास हजार का इनाम घोषित था। ऐसे में पुलिस को भरोसा है कि शाइस्ता तक वो बहुत जल्द ही पहुंच जाएगी। शाइस्ता के अलावा पुलिस को atiq ahmed की बहन आयशा नूरी और अतीक के भाई अशरफ की पत्नी जैनाब फातिमा की भी तलाश है। दोनों को पुलिस ने उमेश पाल हत्याकांड में आरोपी बनाया है। इन तीन महिलाओं के अलावा पुलिस के लिए एक बड़ी गुत्थित बमबाज गुड्डू मुस्लिम है। पांच लाख का इनामी गुड्डू मुस्लिम की 24 फरवरी को उमेश पाल की हत्या के बाद अब तक पांच लोकेशन मिली है। पहली लोकेशन मेरठ, दूसरी लोकेशन झांसी, तीसरी लोकेशन नासिक, चौथी लोकेशन कर्नाटक और अब उड़ीसा। atiq ahmed के सबसे खास राजदार गुड्डू मुस्लिम को लगातार पुलिस खोज रही है। सूत्रों के हवाले से खबर है कि उसकी आखिरी लोकेशन अब उड़ीसा में मिली है। एसटीएफ की टीम उसकी लोकेशन को ट्रेस कर पुरी पहुंची, लेकिन अधिकारियों के पहुंचने से पहले गुड्डू गायब हो चुका था। Bureau report, Trigger Newz.